Hello friends, my name is Gaurav Kumar and hope you all are good. और आज हम देखेंगे कि विंडो 10 को फ्री में किस तरह एक्टिवेट करते हैं। मैं अगर आपकी विंडो एक्टिवेट नहीं है तो आपको आपको पीसी के कॉर्नर में कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। और विंडो एक्टिवेट ना होने की वजह से काफ़ी सारे ऑप्शन डिसेबल रहते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। सो, आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप यहाँ पे बैकग्राउंड चेंज नहीं कर सकते और वॉलपेपर भी चेंज नहीं कर सकते हैं। और जब आप सेटिंग में जाएंगे तो आपको यहाँ पे भी window is not activated, activate window now, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। सो विंडो एक्टिवेट करने के लिए आपको सबसे पहले रियल टाइम प्रोटेक्शन को ऑफ कर देना है। सो, उसके लिए आपको अपडेट एंड सिक्योरिटी में जाना है एंड उसके बाद आपको Windows सिक्योरिटी में जाना है। उसके बाद आपको ओपन Windows सिक्योरिटी पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन में जाना है। यहाँ पे आपको मैनेज सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको रियल टाइम प्रोटेक्शन को ऑफ कर देना है कुछ समय के लिए। उसके बाद आप इसको ऑन कर सकते हैं या फिर यह ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। सो विंडो एक्टिवेट करने के लिए आपको अपने पीसी के वेब ब्राउज़र में जाना है। आपको अपने वेब ब्राउज़र के सर्च बार में सिंपली यहाँ पे सर्च करना है bit dot L Y slash Windows ten T X T और एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी और आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ से आपको इसको कॉपी कर लेना है। सो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे कंट्रोल ए के द्वारा सेलेक्ट करके और कॉपी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। सो तो उसके बाद आपको अपने डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करना है तथा न्यू पे जाना है और टीएक्सटी डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देना है। सो, मैं इसको सेव कर देता हूँ। उसके बाद आपको इसको ओपन करना है और यहाँ पे आपको जो आपने वेबसाइट से कॉपी किया था यहाँ पे आपको उसको पेस्ट कर देना है। सो, मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। उसके बाद आपको इसको सेव एज करके सेव कर देना है। सो, यहाँ पे आपको एक नेम देना होगा। सो, आपको यहाँ पे नेम देना है activator dot B A T. So यहाँ पे आपको इसको सेव कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्टिवेटर की फाइल क्रिएट हो जाएगी और उसके बाद आपको एक्टिवेटर की फाइल पर राइट क्लिक करना है तथा रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। यहाँ पे आपकी विंडो की एक्टिवेटिंग शुरू हो गई है। सो, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं प्रोडक्ट एक्टिवेटेड सक्सेसफुली, विंडो हमारी एक्टिवेट हो गई है। सो, इसको क्लोज कर देंगे और यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्टिवेट विंडो का कुछ इंटरफेस था, वो यहाँ से रिमूव हो गया है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं अब यहाँ पे हम सभी ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। सो, देख सकते हैं आप। एंड अब आपको अपने एंटीवायरस की रियल टाइम प्रोटेक्शन को ऑफ कर ऑन कर देना है। सो, मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। अगर इस वीडियो के द्वारा आपकी विंडो एक्टिवेट हो गई है तो वीडियो को लाइक करें तथा चैनल को Subscribe करें, क्योंकि हमारे चैनल पर Computer से रिलेटेड वीडियो अपलोड की जाती हैं। So thanks for watching.